कि ख्राणादहार आत्मसंबंदी सुन्दर साथ जी बहुत ही हरुष्की बात है कि आज महाराज चत्रसाल जी की जयनती पर हम सभी सुन्दर साथ जितने भी मंदिर हैं आश्रम हैं और निजानन्द संप्रदाय के धार्मिक आध्यात्मिक सस्था हैं हम सभी सुन्दर साथ उन्हें याद कर रहे हैं उनको इस्मरण कर रहे हैं विक्रम संबत 706 जेश्ट महिने के शुक्ल पक्ष की तृतियाको चत्रसाल जी का जन्म हुआ चुकि बीतक में हम हर वर्ष सुन्ते आए हैं तो मुझे लगता है कि तीथी त्यादी सब को याद है होगी और अगर नहीं है तो याद रहनी चाहिए जेश्ट महिने के शुक्ल पक्ष के तृतियाको इसका तात्परिय यह नहीं है कि हर वर्ष जून महिने की 9 तारीख को हम मनाएंगे तीथी अलग-अलग पढ़ती है कभी महिने में कभी जून महिने में और डेट भी अलग-अलग होती है पर हम तीथी याद रखेंगे और मुतिति के हिसाब से इस्मरण करेंगे महाराज चत्रशाल जी को इस्मरण करने का भाव यह है कि हम उनके गुणों को याद करें चत्रशाल जी का बाल्यकाल बहुत ही संघर्सम ही रहा है और आज तक श्रिष्टी में ऐसा कोई भी महान व्यक्तित्व नहीं हुआ है कोई एसी महान विभूती नहीं हुई है जो संघर्स की भट्टी पर तपे बिना तयार वुई हो जिस प्रकार भट्टी पर बार बार तप करके ही सोना जो है वो कुन्नन मनती है इसी प्रकार संघर्ष की बट्टी पर तब करके ही कोई व्यक्ति मनुस्य से महामानो बनता है पुरुष शे महापुरुष बनता है इसी तरह महाराजा चत्रसाल जी मैं महाराजा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हमने जब से जाना तब वो महाराज थे पर चत्रसाल जी का बाल्यकाल भी बहुत संगा समई रहा है जन्म ही विकट परिस्थितियों में हुई साड़े बारह वर्स की उम्र में साड़े बारह वर्स कोई बहुत अधिक आयू नहीं होती है और साड़े बारह वर्स की अल्प आयू में ही उनके माता-पिता का धामगमन हो गया युद्ध में वीरगती को प्राप्थ हुए और माता-पिता के मृत्यू के बाद अगले नौ बर्स अर्थात लगबग 21 वर्स की अवस्था तक 17 साल जी ने कठोर शंगर्स किया क्योंकि कहा जाता है कि मित्र की या आपके सुभजिन्तकों की परिक्षा विकट परिस्थित्यों में होती है 17 साल जी की भी ऐसी ही परिक्षा हुई उनके जो अपने थे सगे संभन्दी थे उन्होंने भी चूकि मुगलों से विरोध था इस कारण सब ने 17 साल जी से मुह मोड लिया यहां तक की ऐसा कहा जाता है कई साहित्यों में भी पढ़ने को मिलता है कि उनकी सगी बहन ने भी अपने घर के द्वार 16 साल जी के लिए बंद किये थे तो सोचिये की उनकी अवस्था कैसी रही होगी लेकिन इन सब कठिन परिस्थित्यों को सहन करने के बाद ही चत्र साल महराजा चत्र साल बनने तक के सभी गुण अपना पाए जब हम उनके गुणों की बात करते हैं जोकि समय का आभाव है 20 मिनिट में तो हम उनकी लिला को या उनके गुणों को नहीं बता सकते लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ कि शंग्छेप में कुछ गुण सुन्दर साथ के मस्तिष्क में जाएं ताकि मस्तिक से हृदय में उत्रें और हम भी उन गुणों को धारण करने के मार्ग पर चव सकें उनमें एक योद्धा का गुण था जुजारू योद्धा का गुण था मैं बाहरी गुण से प्रारम कर रहा हूं लोकिक गुण से और उनके तो लोकिक गुण भी अलोकिक थे देखे 25 सैनिकों से उन्होंने अपना पहला युद प्रारम किया था 30 सैनिक समझ लीजिए जिसमें 5 घुड़सवार और 25 पैदल सैनिक थे और 30 लोगों की टुकडी कोई बहुत बड़ी नहीं होती और कहां 252 युद उन्होंने लड़े तो उनका मैनेजमेंट कैसा रहा होगा किस तरह से 30 लोगों की टुकडी से उन्होंने पूरे बुंदेल खंड पर विजय प्रात की होगी सेना बढ़ाते बढ़ाते सेना का बजट बढ़ाते बढ़ाते ये उनका मैनेजमेंट था मेनेजमेंट नहीं वीरता तो थी ही साथ में तो उनकी अंदर की वीरता का गुण ऐसा था कि कहा जाता है कि उन्होंने 252 लड़ाईयां लड़ी थी जिसमें 52 लड़ाईयां बड़ी बड़ी थी और यहां तक की वितक में भी हम पढ़ते हैं कि 22 अस्वारों मारी फौज तीन हजार तीन हजार लोगों के सामने 22 लोगों की टुकडी लड़ी थी हां अक्षरातीर स्री प्राणा जी का आशिरवाद तो प्राप्त था ही लेकिन उस आशिरवाद के पीछे उनका द्रड विश्वास भी था तो उन्होंने 252 लड़ाईयां लड़ी और उनके विशे में कहा जाता था कि इत यमुना उत नर्मदा इत चंबल उत टौस छत्र साल सो लड़न की रहीन काहुँवोस उनसे लड़ने की हिम्मत लड़ने का साहस कोई नहीं कर पाता था और यहां तक की अपने अन्तिम समय में ओरंग जेव ने भी अपने पुत्रों से कहा था कि किसी से भी लड़ाई कर लेना दुनिया में लेकिन छत्र साल से मत लड़ना क्योंकि उनके बास खुदाई ताकत है तो ये वीरता का योध्धा का गोण था लेकिन छत्र साल केवल राजा महाराजा या वीर योध्धा ही नहीं थे छत्र साल जी में विद्धा वी थी और ऐसी विद्धा ने विद्धा कूट कूट कर भरी थी आप सोचिए कि वितक का एक प्रसंग हम सब सुन्दर साथ को याद है कि बुंदेल खंड के जो बड़े-बड़े विद्वान माने जाते थे सबसे बड़े विद्वान इकठे स्य जो किया शत्र साल जी निन और न केवल उनको सास्त्याक में पराश्त किया उसके पस्टाद भी हमें पूरे पितियास का सायद नहीं पता क्यों कि लालदास जी जो कि ब्राम्भण विद्वान पंडित है उसको हराया तो मैं उनसे बदला लोंगा और ज्यानी बदला लेगा तो ज्यान सही लेगा वे और अधिक ज्यान प्रात करने के लिए बनारस गए जिसको हम काशी भी कहते हैं काशी जाकर के 12 वर्सों तक विद्या अध्यान किया और जाकर के पुनह 16 साल जी को सास्त्रात के लिए चुनोती दी और 12 वर्स के अध्यान किये हुए पंडित को जो कि ब्रजभुशन जी हैं बद्रिदास जी के पुत्र उनको भी 16 साल जी ने पुनह सास्त्रात में परास्त क और इन दो गटनाओं के अतिरिक्त एक और बात की में पुष्टी करना चाहूँगा या एक और बात रखना चाहूँगा में सुन्दर साथ के बीच में उनकी विद्वत्ता से सम्भंदित कि छे दर्षन का जो विशय है शास्त्रों का ये बहुत जटिल विशय माना जाता रहाएं जब स्रीजी हरिद्वार पहुचे थे वहाँ तो दर्षन के विशज़ विद्वान थे और वो भी एक एक दर्षन के विशय को पकड़ कर बैठे थे और किसी को भी सायद तब तक ये पता नहीं था तार्तम ज्यान से रहीत होने के कारण कि 6 दर्शन एक दूसरे की विरोधी नहीं है एक दूसरे की पूरक है माराजा चतर साल जी ने एक संचिप्त सुत्र में कह दिया कि 6 दर्शन खट अंधन को हाथी जो 6 दर्शन है वो अंधों के हाथी की तरह है अर्थात जिस तरह से 6 अंधे लोग हैं हाथी के एक एक अंग को पकड़ते हैं लेकिन जो जिसके पास आँखे होती है वही ये बता सकता है कि ये हाथी का कान है ये हाथी की सूण है ये हाथी के पैर है ये हाथी के पूँच है या ये हाथी की पीठ है तो छत्र साजी ने कहा कि यह जो दर्शन है यह अंदों के हाथी की तरह अलग अलग विद्वान अलग अलग विशय को पकड़ कर बैठे हैं लेकिन वास्तों में पूरा अलग अलग अंग मिल करके एक हाथी पूरा होता है इसी तरह से छे दर्शन मिल करके एक विशय पूरा ह क्या है वो सब हमें तार्तम ज्यान की द्रिष्टी से पता चलता है जो कि महाराजा छत्र साल जी ने एक सुत्र में बताया तो वे विद्वान भी हैं वे एक दुर्धर्श योद्धा भी हैं और इसके साथ साथ में में एक और गुण है शत्र साल जी एक बहुत अच्छे राजनितित्ज्य है कि मैंने बहुत बड़े-बड़े राजनितित्ज्यों के विशह में पढ़ा आज Unless सबसे बड़े राजनीती माने जाते हैं श्रीक्रिष्ण जी उसके बाद माने जाते हैं आचारिय चानक्य फिर महाराजा सिवा जी का नाम आता है छत्रपति शिवा जी का लेकिन मैंने श्रीक्रिष्ण जी की राजनीती के विशय में जब पढ़ा विचार किया तो मुझे पता चला कि श्रीक्रिष्ण जी भी कम नहीं थे उनका एक सिद्दान था उन्होंने अच्छे राजनीती जी के लिए एक ही सुत्र बताया एक पंक्ति के माध्यम से कहते हैं कि रैयत सब र राजी रहे ताजी रहे सिपाहे छत्र साल तिन राज को बाल न बांको जाए क्या केते हैं कि जिस राज्य में प्रजा प्रसन्न हो और सैनिक तरो ताजा हो युद्ध के लिए तयार हो तो ऐसे राज्य का कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता क्योंकि यदि जनता प्रसन्न है तो अंदर ग्रीह युद्ध छिड़ने की संभावना नहीं होगी और कोई भी वेक्ति दूसरे किसी लोब में धोखा नहीं करेगा और यदि सैनिकों को समय पर वेतन दिया जाता है युद्ध का अभ्यास बार-बार कराया जाता है युद्ध की तैयारी करायी जाती है तो बाहरी सत्रू से भी रक्षया होगी तो दो चीजों को यदि आप अपना लेते हैं तो आप अच्छे राजनीती जिये बन सकते हैं ये महाराजा 16 साल जी की एक विसेस्ता थी और इन सभी विसेस्ताओं से बढ़कर सबसे बड़ी जो विसेस्ता है वो ये है कि 16 साल जी ब्रह्म श्रिस्टी है साकुंडल सकी है सभी गुण एक तरफ है और उन्होंने स्रीजी की जो पहचान की स्रीजी के प्रती जो समर्पन किया उनकी जो सेवा की वो गुण एक तरफ है और पहचान जब की तो ऐसे पहचान की कहते हैं पूरण ब्रह्म्भ से नियारे ये पहचान है क्या कहते हैं कि एही अक्षरातीत है एही धनीधाम एही महम्मद महदी इसा एही पूरे मनुरत काम साथ समस्त के बीच में युगल धनी बैठाए कही तुम साक्षात अक्षरातीत हो हम जीनहा तुम्हें बनाए श्री धकुरानी जी साथ संगले ये चौपाई मुझे बहुत प्रिया लगते वैसे तो प्रतिक चौपाई का अपना मत्व है पर जब मैं ये चौपाई पढ़ता हूं तो मुझे लगता है कि 16 साल जी ने श्री जी की पहजान स्वयम भी किस तरह से की और आने वाली पीडी में ब्रह्म स्रिष्टियों को भी प्रेरणा देने के लिए उन्होंने कहा कि स्री ठकुराने जी साख संगले पधारे मेरे घर धनी बिना तुम्हें कोई और देखे सो नहीं मिसल मात्वर कोई यदि आपको धाम धनी के अतिरिक्त अक्षनातीत के अतिरिक्त एक साधारण गुरु के रूप में संत या कवी के रूप में देखता है या उस रूप में पहचान करता है कोई महापुरूस या महानविभूती के रूप में कोई सिद्ध संत के रूप में पहचान करता है तो वो मिसल मात्वर वो ब्रह्म स्रिष्टि की जमात में है ही नह ऐसा उन्होंने समर्पण किया जब बात आती है सेवा की उन्होंने आर्थिक सेवा के लिए तो नियम ही बना दिया था कि जिन जिन राज्यों में युद करेंगे राज्य से जो कर आएंगे उन करों को चार भाग में बाटा जाएगा एक भाग अर्था 25 प्रतिसाद जो है वो सुन्दर साथ की सेवा में लगाई जाएगे ये तो आर्थिक सेवा की बात हुई जब हम अस्टप्रहर की सेवा देखते हैं आज हमसल सुन्दर साथ वैसे तो आज ब्रह्मवानी की चर्चा के माध्यम से यूट्यूब जूम मीटिंग फेस्बुक के माध्यम से सुन्दर साथ जागरूख हो रहे हैं मैं सेवा के लिए सजग हो रहे हैं फिर भी चत्रसाल जी की सेवा की बराबरी तो आज भी हम कोई नहीं कर पाते हैं हमें एक पाँच लोगों के परिवार की जिम्मेदारी नीभानी होती है उसके बाद भी हम ज्यादा से ज्यादा 1 गंटा, 2 गंटा निकाल पाते हैं महाराजा 17 साल जी को राज्य का अंदर की देखवाल भी करनी है 252 युद अपने जीवन काल में लड़े तो सैनिकों को भी समालना है बाहरी सत्रों से रक्षा करनी है अंदरी आंतरिक सत्रों से रक्षा करनी है जनता को भी समालना है और उसके बाउजुद भी बी तक में अस्ट प्रहर की सेवा में पहले प्रहर से लेकर के साथवे प्रहर तक अर्था तरात्री के 12 से 3 बजे के बीच तक भी प्रत्येक प्रहर में महराजाग छत्रसाल जी का नाम आता है कि वो जब भी आते थे तो इस समय जो सेवा हो रहे होती थी उस सेवा में सामिल होते थे और उन्होंने ये नहीं देखा कि कौन सी सेवा बड़ी कही जाती है किस सेवा को छोटी कही जाती है ये नहीं देखा सेवा सेवा ही होती है तो इस तरह उन्होंने स्री जी की पहचान की स्री जी के प्रति समर्पित हुए और उनकी सेवा की और उसके बाद 1751 में स्री जी के द्वारा समाधी लिये जाने के बाद भी और वो भी समाधी लेते हुए भी स्री जी ने क्या कहा कि महराजा जी सो कहा मै क्षेज़ में देखत ह 쓰고ं तुम तिस वास्ते सेवा सा सकी स्वंप चले हैं हम सुन्धर साथ की जिम्मेदारी उठाने योग्या में एक आप देख रहा हूं इसलिए मैं संदर्साथ सेवा आप को शौप जा रहा हूं अब आगे की जागनी आपके द्वारा होनी है अब महाराजा चत्रसाल जी के द्वारा आगे जागनी होती है किस तरह से उन्होंने अलग-अलग परमन्सों को ब्रह्मोवाणी के प्रचार प्रसार के लिए भिन्द मिन्द छेत्र में भेजा कैसे ब्रम्हवानी का प्रचार प्रशार किया इससे हम सब सुन्दर साथ अवगत ही है आज चत्रसाल जी की जैनती के आउसर पर उन्हें याद करते हुए उनकी गुणों को इस्मरन करते हुए हम सब भी स्री जी की उसी तरह से पहचान करें कोई भी सुन्दर साथ हो चाहे कितना भी बड़ा ग्यानी कितना भी बड़ा विद्वान हो यदि स्री जी को स्री प्राणनाजी को संत कवी महापुरुस सिद्ध या एक महान विभुति के रूप में देखता है तो वो ब्रह्मित सिष्टी नहीं है ऐसा 17 साल जी महाराज कह रहे हैं तो हम प्राणना जी के स्वरुप के पहचान करें 17 साल जी की तरह सेवा हम नहीं कर सकते लेकिन कम से कम उनके पद चिन्नों पर चलने का प्रयास तो कर सकते हैं आज हमें भी यदि हमारे जीवन में भी कोई कठी नहीं आती है तो हम देखें मैं जब 17 साल जी के बारे में पढ़ रहा था तो जैसे ही मैंने यह वाक्य पढ़ा कि 12 वर्स की उम्र में उनके माता पिता वीरगती को प्राप्त वे और उसके बाद जो 9 वर्स का संगर्ष पढ़ा तो मुझे लगा कभी कभी सुन्दर साथ मेरे से जब बात करते हैं तो कहते हैं कि अच्छा आप लोगोंने बहुत महनत की होगी कि आप लोगोंने बहुत संगर्ष किया होगा तो मुझे एक गीत की पंक्त याद आई कहते हैं कि दुनिया में कितना गम है मेरा गम कितना कम है चत्रसाजी ने जो भोगा है या और भी परमन्च वेचाय परमन्च महाराच ले राम्रतंदाह जी जिन जिन भी परमन्चों ने अपने जीवन में संगर्ष किया उसका 10% भी हमने संगर्ष नहीं किया तो मैं आप सब सुन्दर साथ से आगरह करता हूँ कि हम सभी उनके संघर्ष से उनके त्याग समर्पण से उनकी पहचान उनकी सेवा भावना से शिक्ष्या ले और अपने जीवन में भी उस सेवा को अपनाए उस समर्पण को अपनाए यही हम सब के तरफ से उनके द्वारा या उनको दी जाने वाली अच्छी स्रद्धान जली होगी, सच्छी स्रद्धान जली होगी। इन्ही शब्दों के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ, समय पुरा होता है, सब को प्रणाम।